अब रोहित शर्मा का जो इंटर्व्यू का दूसरा पार्ट आया है वो भी उसमें जो सवाल उठाए गया है उससे आप कितना इत्तिफाग रखें क्योंकि इस ट्राइक रेट को लेकर रोहित शर्मा से लगातार तूचा जा रहा था इसलिए आपका स्ट्राइक रेट तो आक रोहित शर्मा ने तमाम सवालों के जवाब दी रहा है जैसे पूछा गया रन को लेकर भी तो पहले मैं का था मेरे बड़ी बड़ी आती ती लेकिन अगर आप मेरी करियर को देखेंगे तो वहां पर मेरा स्ट्राइक रेट रहता था तक्रीबन नब्बेका लेकिन पिछले अबरेट की पचास साथ का रहे तो ऐसा नहीं हो सकता इंपक्त रहेगा तो फिर आप बहुत ज्यादा अबरेट की बात नहीं कर सकते यह रोहित शर्मा का कहना है तो क्या आप मानते हैं कि उनकी स्ट्रेट्वन से आप सहमत हैं मुझे ऐसा लगता है कि रोहित शर्मा जतने confidence के साथ खेल रहा है और जतने confidence के साथ वो बाते कर रहे हैं इससे यही समझ में आता है कि यह सोची समझी रणनीती के तहट जो है ना वो रोहित ने अपने स्ट्राइक रेट पर और एवरेज पर जो है वो काम किया है। उनका साफ तोर पर यही कहना है कि मैंने बड़ी पारिया तो बहुत खेली है। मैंने 200 रन बनाए है और अगर उसत को उतना अच्छा नहीं रखना है तो आप चाहते ही हो कि आप तेजी से रन बनाओ और टीम की मदद करो। जो मैंने नहीं किया है वो मैं अब करना चाहता हूं ऐसा जो है वो रोहित शर्मा कह रही है अगर आप इंकी बात को ध्यान से तो और मुझे लगता है कि बहुत जो यह ना यहाँ पर जो बात है उनकी वो बिलकुल सही है तो देखते है क्या होता है लेकिन इसके अलावा ग सब्सक्राइब करेंगे तो उसकी तैयारियों में थोड़ा वेस्तु दो मिनिट के बाद मैं एक बाद फिर से आपके साथ जो है वो हाजिर होता हूं बिल्कुल मैं आप लोगों से जो लोग जुड़ें प्लीज आप लोगों समय राज जानने की पूशिश करूँगा कि बतलब था लेकिन आप यह भी बताइए रोई शर्मा अब पहले बंले बादी करते थे रोजसरमा जब पहले रन बनाते थे तो क्या रहता है तो नहीं रहता था था मसला चीट टुंटी में हमने देखा कि उस टुटी वल्लकप एश्या कप जो आया टीटुंटी का उससे प तो शायद ऐसे श्राइक नहीं चाहिए आक्ट टीम को बस क्योंकि हमें पता है कि रोल शर्मा 10-15 खेल लेते हैं तो फिर उर्डी इनकी पारी उसी पेश से जाते हैं उससे जाता तेज रन बनाते हैं तो ऐसे में यह जो बदलाव है पता नहीं कितना अच्छा है मुझे लेकि कर ध्यान देंगे लेकिन विराट कुली जो अपने वाकई में विराट कुली इस तरीक से बल्लेबाजी करते हैं उस रूप में वापस है तो फिर रन बना चुब हो गया तो मुझे लग रहा है कि यह जो बयान है रोही शर्मा का स्ट्राइक रेट को लेकर यह कई ना कई प्लीज कोमेंट वाक्स में बतें वाकी इवार सवाल लेनी की कोश्ची ज़रूर करेंगे लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं कि अक्तरकार फिर से अंका सर्जूर गये उससी पर बात करेंगे जिस तरीक से रोह शर्मा को लेकर तो मैंने यही यही सब कि मैं बिल्कुल अगर अगर देखो ना मुझे लगता है कि उनकी बैटिंग चेंज तो मुझे लगता है कि इससे बहुत जादा फरक जो है ना वो नहीं पड़ेगा और यहां पर मुझे लगता है कि रोहित चर्मा की इस बार जो है वो कोशिश यह होगी कि सिर्फ रन बनाएं तेजी से रन बनाएं और टीम को जो है ना जो मजबूत शुरुवात की बात होती है वो यहां पर देए अगर विराट खोली का इंटर्विव आप देखे तो उसमें भी उन्हों से जादा है तो आपको समल कर खेलना है गेंद बचा कर खेलना है और अगर आप लास्ट में आ रहे हो वाल कम है तो वहां पर आपको बड़ी पारी खेलनी है अगर यह सब बाते होती है ना तो यहां पर इससे यही समझ में आता है कि जो पल्लेबाद वंडे के परिपक हैं वो टी-20 और टेस्ट फॉर्मेट उस आसानी के साथ उस यहीं के साथ खेल सकते हैं जब्कि अगर कोई टी-20 में किसी तरह से पर्फॉर्ण करता है यानि कि जिस तरीके से रोहिट चरमा और पर फोर्म कर रहे थे कि स्ट्राइक रेट पर धहान दे रहे थे तो मुझे लगत पर नहीं पड़ेगा और इसके अलावा अगर बात की जाये तो मुझे लगता है कि रोहिद चर्मा ने अपने नए स्टाइल के बारे में बल्ले बाजी के बारे में बात जरूर किया लेकिन उनके बल्ले बाजी में बहुत जादा अंतर जो है वो देखने को नहीं मिलेगा बि एक बारी बड़ी जबरदस थाई से श्री लंकर खिलाप उसमें पुराने वाले टेस्ट में रोहिश्वर्मा लगे थे लेकिन देखते हैं कि इस बयान के बाद और नए रोहिश्वर्मा की तरीके से इश्यक अपने बल्ले बाजी करते हैं क्योंकि कहीना कि उन्होंने बोल 19 वाले रोहिश्वर्मा नजर आएं वो स्पीज में जाना चाहते हैं तो ऐसे में देखते हैं कि इस तरीकी उनके त्यारी है